Hey guys it's me Ansh and I am back with another video. तो गाइस आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं iQOO Neo 6 device का फुल कैमरा रिव्यू और बताऊंगा आप लोगों को कि ये जो डिवाइस है आपको कैसा देखने को मिलता है। और आप लोग अगर कैमरा सेंट्रिक डिवाइस को परचेज़ करना चाहते हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इसको परचेज़ कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर परफॉर्मेंस प्लस कैमरा बहुत ज़्यादा अच्छा निकल के आता है। तो वीडियो में आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना। करते हैं हम लोग यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट।
तो गाइस
हम लोग यहाँ पे देखते हैं हमारा सबसे पहला सैंपल। अब यहाँ पे जो iQOO Neo 6 है ये एक चीज़ आपकी बहुत ज़्यादा अच्छा करता है कि ये जो डिवाइस है थोड़े से कलर्स को पंची निकालता है एंड थोड़े से कलर्स के ना यहाँ पे आपको आ, मतलब इमेजेस के कलर्स आपको रिप्रोड्यूस्ड एंड थोड़े से मतलब इन्हेंस्ड देखने को मिल सकते हैं। और एच डी आर मोड को यूज़ करने के बाद तो ये मतलब डिवाइस आपकी फ़ोटोज़ को कुछ ज़्यादा ही अच्छी ले लेता है। ये बाय डिफ़ॉल्ट विविड मोड को यूज़ करता है, तो मुझे लगता है कि इस वजह से इसकी जो फ़ोटोज़ है थोड़ी ज़्यादा अच्छी एंड थोड़ी ज़्यादा कलर एक्यूरेट निकल के आती हैं। तो इस टाइप की जो फ़ोटोज़ है बहुत ही ज़्यादा अच्छी निकल के आती है आपको। एंड यहाँ पे अगर आप, आप लोग देखो तो जो पत्ते हैं इनके कलर्स इसने कितने ज़्यादा अच्छे से प्रोड्यूस कर रखे हैं और थोड़े से पंची कलर्स को प्रोड्यूस करा है। तो ये चीज़ इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। नेक्स्ट हम लोग देखें तो ये एक और शॉट है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो कलर्स हैं इसने लिटरली काफ़ी ज़्यादा मतलब बूस्ट कर रखे हैं। तो बूस्टेड कलर्स इसके अंदर आते ही आते हैं। ये चीज़ मैंने देख ली जब जब मैं पत्तों की फ़ोटो लेता हूँ या फिर कोई ऐसी चीज़ की जिस पे डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही हो तो यहाँ पे ना आपके थोड़े पंची एंड थोड़े बूस्टेड कलर्स निकल के आते हैं। तो ये एक आपको मतलब छोटी सी बहुत से लोगों के लिए दिक्कत हो सकती है, बट मेरे लिए तो मुझको थोड़े बूस्टेड कलर्स के जो फ़ोटोज़ होते हैं वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। एंड आप लोगों को भी ये बूस्टेड कलर्स की फ़ोटोज़ ज़्यादा अच्छी लगेंगी, क्योंकि लिटरली यार यहाँ पे डिटेलिंग है, डिटेलिंग के साथ साथ जो आपकी फ़ोटोज़ है फ़ोटोज़ की क्वालिटी भी है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी क्वालिटी ना हो, क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट है। बात करें एक और शॉट की तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो जो अगेन कलर्स हैं इसको इसने कितना ज़्यादा मतलब पंची रखा है एंड कितने ज़्यादा इसमें पंची एंड मतलब एपिक से कलर्स आते हैं। तो ये चीज़ मुझे इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है ना, क्योंकि इसके जो कलर प्रोडक्शन है मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। कलर प्रोडक्शन के साथ साथ यहाँ पे आप लोगों को जो ऑल ओवर मतलब कलर क्वालिटी एंड बाकी सब चीज़ें ऑब्जेक्ट की वो डिटेलिंग के साथ निकल के आते हैं। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी। नेक्स्ट हम लोग देखें तो ये एक और शॉट है जो कि आपके टू एक्स जूम पे शूट करके कैप्चर करा है। मैं सिनेमैटिक फ़ोटोज़ को कैप्चर करने की कोशिश कर रहा था तो कुछ इस टाइप की ये फ़ोटो निकल के आई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो आपकी मतलब पत्तों पे डिटेलिंग्स है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है यार। मतलब अगर मैं इसको आप यहाँ पे आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो तो जूम करने के बाद मतलब यहाँ पे डिटेलिंग्स हैं वो काफ़ी मतलब एक्यूरेट सी निकल के आती हैं। और यहाँ पे अभी अगर हम लोग देखें तो डिटेलिंग्स के मामले में तो यार लिटरली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। और थर्टी थाउजेंड के अंदर ये जो डिवाइस आ रहा है ये काफ़ी ज़्यादा जस्टिफाई करता है अपने प्राइस को, क्योंकि इसका कैमरा लिटरली में मुझको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। तो कैमरा डिपार्टमेंट में आईकू ने बहुत ज़्यादा अच्छा काम करा है।
इसके बाद ये एक और शॉट है, यहाँ पे भी आपके पंची कलर्स काफ़ी निकल के आए हैं। यहाँ पे ना मैंने डिटेलिंग के लिए शॉट लिया था, बट यहाँ पे थोड़ा सा हाथ हिल गया तो इसलिए शॉट अच्छे से आ नहीं पाया। अगर इस शॉट को हम लोग देखें दूसरे शॉट को, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो यहाँ पे कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट इसने निकाल के दिए हैं। तो इस मामले में ना जो इसके कलर्स हैं वो मुझको यार लिटरली दिल छू गए, क्योंकि इसका जो बूस्टिंग कलर्स एल्गोरिथम है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये बहुत ज़्यादा अच्छे से बूस्ट कर रहा है कलर्स को, और आप लोग चाहो तो इसको सेटिंग से ऑफ भी कर सकते हो, बट मुझको तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन ही आया था और बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन ही रहता है। तो आप लोगों को यहाँ पे कुछ इस टाइप के मोड्स देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट आप लोगों को ये वाला एक और शॉट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो डिटेलिंग है लिटरली में डिटेलिंग है फ़ोटोज़ में एंड फ़ोटो डिटेल निकल के आती है इस डिवाइस के कैमरे से। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी क्योंकि डिटेल्ड फ़ोटोज़ ये लेता है और फ़ोटो की जितनी ज़्यादा अच्छी डिटेलिंग्स होगी उतनी ज़्यादा अच्छी आपकी फ़ोटो आएगी। इसी के बाद आपको एक और यहाँ पे शॉट देखने को मिल जाता है। ये वाला शॉट तो मुझको लिटरली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और मेरा एक फ्रेंड बोल रहा था कि ये कोई वॉलपेपर है क्या। <laughs> तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मतलब अगर हम लोग इसको जूम करें तो जूम करने के बाद जो यहाँ पे फ़ोटोज़ की डिटेलिंग है वो कितनी ज़्यादा एक्यूरेट निकल के आती है। एंड यहाँ पे जो कलर प्रोडक्शन है, मतलब आप लोग देखो जहाँ जहाँ पे हल्का ग्रीन है और कहीं कहीं पे आप लोगों का डार्क ग्रीन है, तो ये चीज़ को इसने बहुत ज़्यादा अच्छे से मतलब करा है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट आ रही थी, तो डायरेक्ट सनलाइट में बहुत ज़्यादा एक्यूरेट एंड बहुत ज़्यादा अच्छी फ़ोटोज़ को कैप्चर कर लेता है ये डिवाइस। तो इस मामले में इस डिवाइस की मुझे फ़ोटोज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। नेक्स्ट फ़ोटो को अगर हम लोग देखें तो नेक्स्ट आता है हमारा डार्क मोड। तो डार्क मोड के विदाउट आपको कुछ इस टाइप की यहाँ पे फ़ोटो थी जहाँ पे हमने डार्क मोड को बिल्कुल भी नहीं यूज़ कर रखा। तो डार्क मोड ना यूज़ करते हुए कुछ इस टाइप की आपकी फ़ोटोज़ आती है। और वहीं पे अगर हम लोग डार्क मोड को यूज़ करें तो नाइट मोड या फिर आप लोग डार्क मोड इसको कह सकते हो। डार्क मोड इसको यूज़ करने के बाद आपकी जो फ़ोटो है बहुत ज़्यादा डिटेलिंग हो जाती है, डिटेल्ड हो जाती है। यहाँ पे ब्राइटनेस काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाती है। तो ये चीज़ आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। इसके बाद ये एक और शॉट है, मैं आपको यहाँ पे रूम का दिखा दूँ तो रूम में ना कुछ इस टाइप का था, यहाँ पे लाइटिंग बिल्कुल भी नहीं आ रही थी और बाहर से जो आपका लाइट सोर्स था वो बहुत कम ही आ रही थी यहाँ पे लाइट। और विदाउट नाइट मोड आपकी कुछ इस टाइप की फ़ोटो आने वाली है। और यहीं पे अगर हम लोग बात करें विद नाइट मोड, तो विद नाइट मोड आपकी कुछ इस टाइप की फ़ोटोज़ आती हैं। यहाँ पे मतलब कलर रिप्रोडक्शन एंड बाकी सब चीज़ों को ये बहुत अच्छा प्रोड्यूस करता है। उसी के साथ साथ आपकी जो ब्राइटनेस है फ़ोटोज़ में बहुत हद तक इम्प्रूव कर देता है। तो ये चीज़ मुझे इस डिवाइस की बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। नेक्स्ट हम लोग देखें तो ये एक और शॉट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस शॉट के अंदर जो आपको डिटेलिंग है काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे भी आपके जो कलर्स हैं काफ़ी पंची निकल के आते हैं। तो इस मामले में भी ये फ़ोटोज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी हैं iQOO Neo 6 से। और ये जो डिवाइस है बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है under the thirty thousand rupees price bracket. ये एक और आपकी फ़ोटो है, यहाँ पे भी आपका H D R mode enabled है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो कलर्स हैं एंड मेरे हैंड का यहाँ पे ऑल ओवर मतलब डिटेलिंग्स है कितनी ज़्यादा अच्छे से निकल के आई हैं। इस डिवाइस ने सब चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छे से मेंटेन करा है और डिटेलिंग भी आपकी आप पे बेहतरीन निकल के आती है। उसी के साथ साथ आपको जो बैकग्राउंड ब्लर है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ठीक ठाक लगी इस डिवाइस की।
इसके बाद अगर हम लोग देखें एक और शॉट, तो ये एक और शॉट है। यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा मतलब ब्लरी देखने को मिल सकता है क्योंकि यहाँ पे पसीना मुझे बहुत आ रहा था एंड आपका जो कैमरा है इस पर भी यहाँ पे थोड़ी डस्ट वस्ट लग गई थी। बाकी जो आपकी डिटेलिंग है बहुत ज़्यादा अच्छी निकल के आती है। बैकग्राउंड ब्लर इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर हम लोग इन बालों को देखें तो इनको आप लोग देख सकते हो। डिटेलिंग के मामले में यहाँ पे आईकू ने बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क करा है क्योंकि इसका कैमरा काफ़ी डिटेल्ड फ़ोटोज़ को कैप्चर कर रहा है। बात करें अगर हम लोग सेल्फी कैमरे की, तो सेल्फी में भी आपको कुछ इस टाइप का शॉट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जो यहाँ पे सेल्फी है वो भी आपकी काफ़ी एक्यूरेटली निकल के आती है। यहाँ पे अगर मैं अपनी बियर्ड को देखूँ तो बियर्ड भी मेरी काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी एंड यहाँ पे बियर्ड भी काफ़ी डिटेल्ड निकल के आती है। तो आपकी जो सेल्फीज़ है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकल के आनी है वाली है अगर आप लोग इस डिवाइस को लेना चाहते हो for the selfie camera. But यहाँ पे कहीं कहीं पे थोड़े से कलर्स को ठीक करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा यहाँ पे कलर्स को बिगाड़ देता है। लाइक आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कलर थोड़ा सा बिगड़ गया, बट जो फोटो है काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक निकल के आई है। इसके बाद आप लोगों को एक और शॉट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग डायरेक्ट सनलाइट की मतलब चीज़ें देख सकते हो। और गाइज आज की वीडियो में बस इतने था। I hope आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and see you all guys in very next video.